C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय तेरह, सीधा और प्रतिलोम समानुपात। पृष्ठ संख्या 209 से लेकर पृष्ठ संख्या 224 तक। आइए सुनते हैं अध्याय तेरह, सीधा और प्रतिलोम समानुपात। पृष्ठ संख्या 209 तेरह दशमलव एक, भूमिका। मोहन स्वयं अपने और अपनी बहन के लिए चाय बनाता है। वह 300 ml पानी, दो चम्मच चीनी, एक चम्मच चाय पत्ती और 50 ml दूध का उपयोग करता है। यदि वह पाँच व्यक्तियों के लिए चाय बनाए तो उसे प्रत्येक वस्तु की कितनी मात्रा की आवश्यकता होगी? यदि दो विद्यार्थी किसी सभा के लिए कुर्सियाँ व्यवस्थित करने में 20 मिनट का समय लगाते हैं तो इसी कार्य को करने में पाँच विद्यार्थी कितना समय लेंगे? हमें अपने दैनिक जीवन में ऐसी अनेक स्थितियों का सामना करना पड़ता है, जहाँ हमें यह देखना आवश्यक हो जाता है कि एक राशि में परिवर्तन होने से दूसरी राशि में भी परिवर्तन हो रहा है। उदाहरणार्थ, एक, यदि खरीदी गई वस्तुओं की संख्या में वृद्धि होती है तो उनके कुल मूल्य में भी वृद्धि होती है। दो, बैंक में जितनी धनराशि अधिक जमा हो जाएगी, उतना ही ब्याज अधिक अर्जित होगा। तीन, जब किसी वाहन की चाल में वृद्धि होती है, उसके द्वारा वही दूरी तय करने में लिए गए समय में कमी होती है। चार, एक दिन हुए कार्य के लिए जितने अधिक व्यक्ति कार्य पर लगाए जाएँगे, उतना ही उस कार्य को पूरा करने में कम समय लगेगा। ध्यान दीजिए कि एक राशि में परिवर्तन से दूसरी राशि में परिवर्तन हो रहा है। ऐसी पाँच और स्थितियाँ लिखिए जहाँ एक राशि में परिवर्तन होने से दूसरी राशि में भी परिवर्तन होता है। मोहन द्वारा आवश्यक प्रत्येक वस्तु की मात्रा हम किस प्रकार ज्ञात करते हैं या पाँच विद्यार्थियों द्वारा कार्य पूरा करने में लिए गए समय को हम किस प्रकार ज्ञात करेंगे। इस प्रकार के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए हम अब कुछ विचरण यानी वेरिएशन की अवधारणाओं का अध्ययन करेंगे।
तेरह दशमलव दो, सीधा समानुपात। यदि एक किलोग्राम चीनी का मूल्य अट्ठारह रुपये है तो तीन किलोग्राम चीनी का मूल्य क्या होगा? यह चौवन रुपये है। इसी प्रकार हम पाँच किलोग्राम या आठ किलोग्राम चीनी का मूल्य ज्ञात कर सकते हैं। पृष्ठ संख्या 210 निम्नलिखित सारणी का अध्ययन कीजिए। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं, चीनी का भार किलोग्राम में, मूल्य रुपयों में। जब किलोग्राम एक है, तब मूल्य छत्तीस रुपये है। तीन किलोग्राम पर एक सौ आठ रुपये है, यानी तीन गुना। पाँच किलोग्राम पर एक सौ अस्सी रुपये है, यानी पाँच गुना। छह किलोग्राम पर रिक्त स्थान है, यानी छह गुना। आठ किलोग्राम पर रिक्त स्थान है, यानी आठ गुना। दस किलोग्राम पर रिक्त स्थान है, यानी दस गुना। ध्यान दीजिए कि जैसे जैसे चीनी के भार में वृद्धि होती है वैसे वैसे उसके मूल्य में भी इस प्रकार से वृद्धि होती है कि इनका अनुपात यानी रेशियो अचर रहता है। एक और उदाहरण लीजिए। मान लीजिए एक कार 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में 4 लीटर पेट्रोल का उपयोग करती है तो वह 12 लीटर पेट्रोल में कितनी दूरी तय करेगी? इसका उत्तर 180 किलोमीटर है। हमने इसे कैसे परिकलित किया? क्योंकि दूसरी स्थिति में 12 लीटर अर्थात 4 लीटर का तीन गुना पेट्रोल प्रयोग होता है, इसलिए तय की गई दूरी भी 60 किलोमीटर की तीन गुना होगी। दूसरे शब्दों में जब पेट्रोल की खपत तीन गुना होगी तो तय की गई दूरी भी पहली दूरी की तीन गुना होगी। मान लीजिए कि पेट्रोल की खपत x लीटर है तथा तय की गई संगत दूरी y किलोमीटर है। अब निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं, पेट्रोल x लीटर में और दूरी y किलोमीटर में। जब x चार है, तब y साठ है। जब x आठ है, तब y है रिक्त स्थान। X जब बारह है, y है 180। X जब पंद्रह है, y है रिक्त स्थान। X जब बीस है, y है रिक्त स्थान। X जब पच्चीस है, y है रिक्त स्थान। हम पाते हैं कि जब x के मान में वृद्धि होती है, तब y के मान में भी इस प्रकार वृद्धि होती है कि अनुपात x बटा y में कोई बदलाव नहीं आता है। यह अचर मान लीजिए k रहता है। इस स्थिति में यह एक बटा पंद्रह है। इसकी जांच कीजिए।
यदि x बटा y बराबर है k या x बराबर है ky हो तो हम कहते हैं कि x और y में सीधा या प्रत्यक्ष समानुपात यानी डायरेक्ट प्रोपोर्शन है, अथवा वे अनुक्रमानुपाती हैं यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। इस उदाहरण में चार बटा साठ बराबर है बारह बटा एक सौ अस्सी, जहाँ चार और बारह पेट्रोल की खपत की लीटर में मात्राएँ यानी x हैं तथा साठ और 180 किलोमीटर में दूरियाँ y हैं। अतः जब x और y में प्रत्यक्ष या सीधा अनुपात होता है तो हम x1 बटा y1 बराबर है x2 बटा y2 लिख सकते हैं। X के मानों x1, x2 के लिए y के संगत मान क्रमशः y1, y2 हैं। पेट्रोल की खपत और एक कार द्वारा तय की गई दूरी एक प्रत्यक्ष अनुपात की स्थिति है। इसी प्रकार व्यय की गई कुल धनराशि और खरीदी गई वस्तुओं की संख्या भी प्रत्यक्ष अनुपात का एक उदाहरण है। प्रत्यक्ष अनुपात के कुछ और उदाहरणों के बारे में सोचिए। जांच कीजिए कि क्या मोहन प्रारंभिक उदाहरण में पाँच व्यक्तियों के लिए चाय बनाने के लिए साढ़े सात सौ एम एल पानी, पाँच चम्मच चीनी, दो एक बटा दो चम्मच चाय पत्ती, 125 एम एल दूध का प्रयोग करेगा। आइए निम्नलिखित क्रियाकलापों की सहायता से प्रत्यक्ष अनुपात की अवधारणा को और अधिक समझने का प्रयत्न करें। पृष्ठ संख्या 211। इन्हें कीजिए। एक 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 घड़ी लीजिए और उसकी मिनट वाली यानी बड़ी सुई को 12 पर स्थिर कीजिए। दो मिनट की सुई द्वारा अपनी प्रारंभिक स्थिति से घूमे हुए कोणों एवं बीते हुए समय को निम्नलिखित सारणी के रूप में लिखिए। इस सारणी में तीन पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है व्यतीत हुआ समय यानी टी मिनटों में। टी एक पंद्रह, टी दो तीस, टी तीन पैंतालीस, टी चार साठ। दूसरी पंक्ति है घूमा गया कोण यानी ए डिग्री में। ए एक है नब्बे, ए दो, ए तीन और ए चार है रिक्त स्थान।
तीसरी पंक्ति है टी बटा ए। इस पंक्ति में आपको रिक्त स्थानों को भरना है। आप टी और ए के बारे में क्या समझते हैं? क्या इनमें साथ-साथ वृद्धि होती है? क्या टी बटा ए प्रत्येक समय वही रहता है? क्या मिनट की सुई द्वारा घूमा गया कोण व्यतीत हुए समय के अनुक्रमानुपाती यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? हाँ। उपरोक्त सारणी से आप यह भी समझ सकते हैं कि टी एक अनुपात टी दो बराबर है ए एक अनुपात ए दो, क्योंकि टी एक अनुपात टी दो बराबर है पंद्रह अनुपात तीस बराबर है एक अनुपात दो, ए एक अनुपात ए दो बराबर है नब्बे अनुपात एक सौ अस्सी बराबर है एक अनुपात दो। जांच कीजिए कि क्या टी दो अनुपात टी तीन बराबर है ए दो अनुपात ए तीन तथा टी तीन अनुपात टी चार बराबर है ए तीन अनुपात ए चार। आप स्वयं अपने अंतराल लेकर इस क्रियाकलाप को दोहरा सकते हैं। दो, अपने मित्र से निम्नलिखित सारणी को भरने के लिए कहिए तथा उसकी आयु और उसकी मां की संगत आयु का अनुपात ज्ञात करने के लिए भी कहिए। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं, पांच वर्ष पहले की आयु, वर्तमान आयु, पांच वर्ष के बाद की आयु। इस सारणी में तीन पंक्तियां हैं, मित्र की आयु यानी एफ, मां की आयु यानी एम, एफ बटा एम। आप क्या समझते हैं, क्या एफ और एम के साथ-साथ वृद्धि या कमी होती है? क्या एफ बटा एम प्रत्येक बार वही है? नहीं। आप इस क्रियाकलाप को अपने अन्य मित्रों के साथ दोहरा सकते हैं तथा अपने प्रेक्षणों को लिख सकते हैं। पृष्ठ संख्या 212। इस प्रकार यह आवश्यक नहीं है कि साथ-साथ बढ़ने या घटने वाले चर सदैव अनुक्रमानुपाती हों। उदाहरणार्थ, एक, मानवों में भौतिक परिवर्तन समय के साथ होते रहते हैं, परंतु आवश्यक नहीं है कि ये एक पूर्व निर्धारित अनुपात में हों। दो, व्यक्तियों के भार और लंबाई में परिवर्तन किसी ज्ञात अनुपात में नहीं होते हैं। तीन, किसी पेड़ की ऊंचाई और उसकी शाखाओं पर उगने वाली पत्तियों की संख्या में सीधा संबंध या अनुपात नहीं होता है।
प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित सारणी को समझिए तथा ज्ञात कीजिए कि क्या x और y अनुक्रमानुपाती हैं। एक, पंक्ति एक, x बीस, सत्रह, चौदह, ग्यारह, आठ, पाँच, दो। पंक्ति दो, y चालीस, चौंतीस, अट्ठाईस, बाईस, सोलह, दस, चार। दो, इस सारणी की पहली पंक्ति है x छः, दस, चौदह, अट्ठारह, बाईस, छब्बीस, तीस। दूसरी पंक्ति है y चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चौबीस, अट्ठाईस। तीन, इस सारणी की पहली पंक्ति है x पाँच, आठ, बारह, पंद्रह, अट्ठारह, बीस। दूसरी पंक्ति है y पंद्रह, चौबीस, छत्तीस, साठ, बहत्तर, सौ। दो, मूलधन बराबर है एक हजार रुपये, ब्याज दर बराबर है आठ प्रतिशत वार्षिक। निम्नलिखित सारणी को भरिए तथा ज्ञात कीजिए कि किस प्रकार का ब्याज साधारण या चक्रवृद्धि समय अवधि के साथ प्रत्यक्ष अनुपात में बदलता या परिवर्तित होता है। इस सारणी में तीन पंक्तियां हैं। पहली पंक्ति है समय अवधि, एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष। दूसरी पंक्ति है साधारण ब्याज रुपए में। आपको यहाँ रिक्त स्थान भरने हैं। साधारण ब्याज यानी P गुणा आर गुणा टी बटा सौ। तीसरी पंक्ति है चक्रवृद्धि ब्याज रुपए में। चक्रवृद्धि ब्याज मतलब P कोष्ठक के अंदर एक जमा आर बटा सौ की घात टी घटा P। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। यदि समय अवधि और ब्याज की दर स्थिर रखें तो साधारण ब्याज मूलधन के साथ प्रत्यक्ष अनुपात में परिवर्तित होता है। क्या ऐसा ही संबंध चक्रवृद्धि ब्याज के लिए भी होगा? क्यों? आइए अब कुछ उदाहरण हल करें जहां हम प्रत्यक्ष अनुपात की अवधारणा का प्रयोग करेंगे। उदाहरण एक, एक विशेष प्रकार के पाँच मीटर कपड़े का मूल्य दो सौ दस रुपये है। इसी प्रकार के दो, चार, दस और तेरह मीटर कपड़े के मूल्यों के लिए एक सारणी बनाइए। हल, मान लीजिए कि कपड़े की लंबाई x metre है तथा उसका मूल्य रुपयों में y है।
यहाँ पर एक सारणी बनी है। इसकी पहली पंक्ति है x दो, चार, पाँच, दस, तेरह। दूसरी पंक्ति है y, y दो, y तीन, दो सौ दस, y चार, y पाँच। पृष्ठ संख्या दो सौ तेरह। जैसे जैसे कपड़े की लंबाई में वृद्धि होती है, उसके मूल्य में भी उसी अनुपात में वृद्धि होती जाती है। अतः यह एक प्रत्यक्ष अनुपात की स्थिति है। हम x1 बटा वाई एक बराबर है x2 बटा वाई दो के प्रकार के संबंध का उपयोग करते हैं। एक, यहाँ x1 बराबर है पाँच, y एक बराबर है दो सौ दस और x2 बराबर है दो। अतः x1 बटा वाई एक बराबर है x2 बटा वाई दो से हमें पाँच बटा दो सौ दस बराबर है दो बटा वाई दो प्राप्त होता है, अर्थात पाँच वाई दो बराबर है दो गुणा दो सौ दस या वाई दो बराबर है दो गुणा दो सौ दस बटा पाँच बराबर है चौरासी। दो, यदि x तीन बराबर है चार तो पाँच बटा दो सौ दस बराबर है चार बटा वाई तीन या पाँच वाई तीन बराबर है चार गुणा दो सौ दस या वाई तीन बराबर है चार गुणा दो सौ दस बटा पाँच बराबर है एक सौ अड़सठ। क्या हम यहाँ x दो बटा वाई दो बराबर है x तीन बटा वाई तीन का उपयोग कर सकते हैं? प्रयास कीजिए। तीन, यदि x चार बराबर है दस तो पाँच बटा दो सौ दस बराबर है दस बटा वाई चार या पाँच गुणा वाई चार बराबर है दस गुणा दो सौ दस या वाई चार बराबर है दस गुणा दो सौ दस बटा पाँच बराबर है चार सौ बीस। चार, यदि x पाँच बराबर है तेरह तो पाँच बटा दो सौ दस बराबर है तेरह बटा वाई पाँच या पाँच गुणा वाई पाँच बराबर है तेरह गुणा दो सौ दस या वाई पाँच बराबर है तेरह गुणा दो सौ दस बटा पाँच बराबर है पाँच सौ छियालीस। ध्यान दीजिए कि यहाँ हम पाँच बटा दो सौ दस के स्थान पर दो बटा चौरासी या चार बटा एक सौ अड़सठ या दस बटा चार सौ बीस का भी उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण दो, चौदह मीटर ऊंचे एक बिजली के खंभे की छाया दस मीटर है। समान स्थितियों में उस पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसकी छाया पंद्रह मीटर है।
हल, मान लीजिए कि पेड़ की ऊंचाई x metre है, हम नीचे दर्शाए अनुसार एक सारणी बनाते हैं। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है वस्तु की ऊंचाई मीटर में चौदह एक्स। दूसरी पंक्ति है छाया की लंबाई मीटर में दस पंद्रह। ध्यान दीजिए कि वस्तु की ऊंचाई जितनी अधिक होगी, उसकी छाया की लंबाई उतनी ही अधिक होगी। अतः यह एक प्रत्यक्ष अनुपात की स्थिति है। अर्थात x1 बटा वाई एक बराबर है x2 बटा वाई दो से हमें प्राप्त होता है चौदह बटा दस बराबर है x बटा पंद्रह। क्यों? या चौदह गुणा पंद्रह बटा दस बराबर है x या चौदह गुणा तीन बटा दो बराबर है x। अतः x बराबर है इक्कीस। इस प्रकार पेड़ की ऊंचाई 21 मीटर है। वैकल्पिक रूप से हम x1 बटा वाई एक बराबर है x2 बटा वाई दो को x1 बटा एक्स दो बराबर है y एक बटा वाई दो के रूप में लिख सकते हैं। अतः x1 अनुपात x2 बराबर है y1 अनुपात y2 या चौदह अनुपात x बराबर है दस अनुपात पंद्रह। अतः दस गुणा x बराबर है पंद्रह गुणा चौदह या x बराबर है पंद्रह गुणा चौदह बटा दस बराबर है इक्कीस। पृष्ठ संख्या 214 उदाहरण तीन। यदि मोटे कागज़ की बारह शीटों यानी शीट्स का भार 40 ग्राम है तो ऐसे ही कागज़ की कितनी शीटों का भार दो एक बटा दो किलोग्राम होगा? हल, मान लीजिए कि उन शीटों की संख्या x है जिनका भार दो एक बटा दो किलोग्राम है। हम उपरोक्त सूचना को नीचे दर्शाए अनुसार एक सारणी के रूप में लिखते हैं। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है शीटों की संख्या बारह एक्स। दूसरी पंक्ति है शीटों का भार ग्राम में चालीस ढाई हजार। शीटों की संख्या अधिक होगी तो उनका भार भी उतना ही अधिक होगा, अर्थात शीटों की संख्या और उनके भार परस्पर अनुक्रमानुपाती हैं। अतः बारह बटा चालीस बराबर है x बटा ढाई हजार या बारह गुणा ढाई हजार बटा चालीस बराबर है x या साढ़े सात सौ बराबर है x। अतः कागज़ की शीटों की वांछित संख्या साढ़े सात सौ है।
आप जानते हैं कि एक किलोग्राम बराबर है एक हज़ार ग्राम तो दो एक बटा दो किलोग्राम बराबर है ढाई हज़ार ग्राम। वैकल्पिक विधि। दो राशियाँ x और y जो प्रत्यक्ष अनुपात में विचरण यानी वेरी करती हैं, में x बराबर है ky या x बटा y बराबर है k का संबंध होता है। यहाँ k बराबर है शीटों की संख्या बटा ग्रामों में शीटों का भार बराबर है बारह बटा चालीस बराबर है तीन बटा दस। अब x उन कागज़ की शीटों की संख्या है जिनका भार दो एक बटा दो किलोग्राम यानी ढाई हज़ार ग्राम है। संबंध x बराबर है ky का उपयोग करने पर x बराबर है तीन बटा दस गुणा ढाई हज़ार बराबर है साढ़े सात सौ। इस प्रकार कागज़ की साढ़े सात सौ शीटों का भार दो एक बटा दो किलोग्राम होगा। उदाहरण चार, एक रेलगाड़ी पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की एक समान यानी यूनिफॉर्म चाल से चल रही है। एक, वह 20 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? दो, ढाई सौ किलोमीटर की दूरी तय करने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए। हल, मान लीजिए कि 20 मिनट में तय की गई दूरी किलोमीटर में x है तथा 250 किलोमीटर की दूरी तय करने में लगने वाला समय मिनटों में y है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है तय की गई दूरी किलोमीटर में 75 x ढाई सौ। दूसरी पंक्ति है लिया गया समय मिनटों में 60 20 y। आप जानते हैं कि एक घंटा बराबर है 60 मिनट। क्योंकि चाल एक समान है, इसलिए तय की गई दूरी लिए गए समय के अनुक्रमानुपाती होगी। पृष्ठ संख्या 215 एक, हमें प्राप्त है पचहत्तर बटा साठ बराबर है x बटा बीस या पचहत्तर गुणा बीस बटा साठ बराबर है x या x बराबर है पच्चीस, अतः रेलगाड़ी 20 मिनट में 25 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। दो, साथ ही पचहत्तर बटा साठ बराबर है ढाई सौ बटा वाई या y बराबर है ढाई सौ गुणा साठ बटा पचहत्तर बराबर है दो सौ मिनट, अर्थात तीन घंटे बीस मिनट, अतः ढाई सौ किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए तीन घंटे बीस मिनट का समय लगेगा। वैकल्पिक रूप से जब x ज्ञात है तो संबंध x बटा बीस बराबर है ढाई सौ बटा y से y को ज्ञात किया जा सकता है।
आप जानते हैं कि एक मानचित्र यानी मैप एक बहुत बड़े क्षेत्र का लघु निरूपण होता है। प्रायः मानचित्र के सबसे नीचे वाले भाग में एक पैमाना यानी स्केल दिया रहता है। यह पैमाना वास्तविक लंबाई और मानचित्र पर निरूपित लंबाई में संबंध दर्शाता है। इस प्रकार मानचित्र का पैमाना मानचित्र पर दो बिंदुओं की दूरी और बड़े क्षेत्र पर दोनों बिंदुओं की वास्तविक दूरी का अनुपात होता है। उदाहरणार्थ, यदि मानचित्र पर एक सेंटीमीटर वास्तविक दूरी आठ किलोमीटर निरूपित करता है, अर्थात पैमाना एक सेंटीमीटर अनुपात आठ किलोमीटर या एक अनुपात आठ लाख है तो उसी मानचित्र पर दो सेंटीमीटर वास्तविक दूरी 16 किलोमीटर निरूपित करता है। अतः हम ये कह सकते हैं कि मानचित्र का पैमाना प्रत्यक्ष अनुपात की अवधारणा पर आधारित है। उदाहरण पाँच, एक मानचित्र का पैमाना एक अनुपात तीन करोड़ दिया है। दो नगर मानचित्र में चार सेंटीमीटर की दूरी पर हैं, उनके बीच की वास्तविक दूरी ज्ञात कीजिए। हल, मान लीजिए कि मानचित्र दूरी x centimetre है तथा वास्तविक दूरी y centimetre है, तब एक अनुपात तीन करोड़ बराबर है x अनुपात y या एक बटा तीन गुणा दस की घात सात बराबर है x बटा y, क्योंकि x बराबर है चार है, इसलिए एक बटा तीन गुणा दस की घात सात बराबर है चार बटा y अथवा y बराबर है चार गुणा दस गुणा दस की घात सात बराबर है बारह गुणा दस की घात सात सेंटीमीटर बराबर है 120 किलोमीटर। इस प्रकार मानचित्र पर चार सेंटीमीटर की दूरी वाले नगरों की वास्तविक दूरी 1200 किलोमीटर है। यहाँ पर एक मानचित्र बना है जिसका पैमाना है एक सेंटीमीटर बराबर है 300 किलोमीटर। इन्हें कीजिए, अपने राज्य का एक मानचित्र लीजिए, यहाँ पर प्रयुक्त पैमाने को लिख लीजिए। पैमाने यानी रूलर का प्रयोग करते हुए मानचित्र पर किन्हीं दो नगरों की दूरी मापिए। इन दोनों नगरों के बीच की वास्तविक दूरी परिकलित कीजिए। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.